प्रसार भार्ती अभिलिखागा की दुस्तुति सदा बहार सुनहेरे दौर का अन्मूल खजाना आज हम पहुँचे हैं राजस्थान के थार रेगिस्तान में यहां हवाएं रेट के विशाल टीलों को बनाती और मिटाती रहती है दूर दूर तक पहले इस वीरान इलाके में हमें होट एर बलून से उड़ना है और देखना है कि किस तरह यहां के लोगों और खूबसूरत जीवों ने खुद को इस कठोर वातावरण में ढाल लिया है थार मरुस्थल का डेजर्ट नाशनल पार्ग पाकिस्तानी सीमा पर लगा है और करीब तीन हजार वर किलोमीटर में पहला है बलून उड़ाने के लिए सुबह का समय सबसे अच्छा होता है ऐसे समय में हवा शान्त होती है इसलिए सुबह के पांच बजे ही हम धानेली गाव की ओर निकल पड़े सामान से लदी गाड़ियों के काफिले को इस रेतीले रास्ते से निकाल ले जाना आसान साबित नहीं हुआ आज हवाशान और मौसम ठंडा है 77 साल की कैप्टन वासन हमें गुबबारे में उड़ाने के लिए तैयार है इस उम्र में भी उनमें नौजवानों वाली हिम्मत बरकरार है उड़ान शुरू करने से पहले हवा का रुख जानना जरूरी है ये सुनिश्चत करना था कि तेज हवा हमारे गुबबारे को पाकिस्तानी सीमा की ओर या किसी वर्जिक शेत्र में ना ले जाए हीलियम से भरे गुबबारे ने हमें दिखाया कि आज हवा दक्षन से उत्तर की तरफ है डेजर्ट नैशनल पाक में बसे 73 गामों में लगभग 60,000 लोगों की आपादी है पानी की बेहत कमी वाले इस बंजर इलाके में इनकी जिंदगी करीब दो लाख पालतू पशुओं पर निर्भर है धानेली गाम के बाहर रेत के टीले पर हमने बलून उड़ाने की तैयारी शुरू की यहाँ टेलेफोन और बिजली की तारों के साथ-साथ बड़े पेड़ों का कोई खत्रा भी नहीं गुबबारे की टोकरी के ऊपर हमने एक छोटा कैमरा भी लगाया ताकि उड़ान के दौरान हमारी तस्वीरें मिल सकें इधर हम जुटे हैं गुबबारे को उड़ाने की तैयारी में और उधर गाम वाले अपने रोज बर्रा के काम में बिजली और आधुनिक तक्नीकी से दूर ये गाम आज भी सदियों पुराने तौर तरीकों पर चल रहा है पंखा हलके नायलॉन से बने 77,000 क्यूबिक फीट वाले गुबबारे को दस बारा मिनट में ठंडी हवा से भर देगा फिर बर्नर की लप्टें गुबबारे की हवा को गर्म करके हलका कर देती हैं जिससे गुबबारा उपर उठने लगता है हमारा आधुनिक हॉट एर बलून यहां के गाम वालों के लिए एक अजूबा है अब गुबबारा उडने के लिए तयार है इस छोटे से बलून में पाइलेट समेथ तीन लोगों की जगा है शुरू होता है थार रिगिस्तान का रोमान्चक सफर उपर से धानीली गाम वीरान सा दिख रहा था गाम के सारे मवेशी दूर चरागाहों के लिए निकल चुके थे पहली नजर में थार का रिगिस्तान बड़ा वीरान और नीरस सलगता है पर यहां 700 किस्म के पेड़ पौधे 51 प्रजाती के रेंगने वाले जीव और 141 किस्म के पक्षी मिलते हैं आश्चरे तो ये है कि ये जीव जन्तू इन कठोर परिस्थितियों और तपते तापमान में कैसे जीवित रह लेते हैं नीचे दूर दूर तक भैला है ये दुनिया का साथवा सबसे बड़ा रेगिस्तान जिसका केवल दस प्रतिशत हिस्सा ही रेतीला है इसके निर्मान को लेकर वैज्ञानिकों में मतभेद है कुछ मानते हैं कि ये इलाका कभी समुद्र का हिस्सा था कुछ का कहना है कि धर्ती के भीतर भौगोलिक उथल पुथल और पर्यावरण में बदलाव के कारण यहां की नदिया सूख गई सैटलाइट से इस रेगिस्तान का नजारा बहुत अद्भुत दिखाई पड़ता है इस एरिया में सबसे जो एहम चीज है इस एरिया की वो इंडियन गेट बस्टेड और ये थार डेजर्ट सैंक्चुरी जो है ओ ओ ओ ओ ओ चिंकारा जा रहा हो जा रहा है तभी ठीक नीचे राजेश को नजर आया एक और चिंकारा और कैमरे में कैद हो गई सुबह की धूप में लंबी परचाही के साथ एक खूबसूरत तस्वीर चोटे कद, गठीले बदन, घुमावदार सींग वाले चिंकारा ने रेगिस्तान के कठिन जीवन को अच्छी तरह अपना लिया है वे कई दिन तक पानी पिये बिना जिन्दा रह सकते हैं आधा घंटा बीग चुका है हमारी सपोर्ट टीम की निगाहें हमारे गुब्बारे पर टिकी थी और वो जैसे तैसे उबडखाबड रास्तों से गुजरते हुए हमारे पीछे आ रहे थे अचानक हवा का रुख बदला और गुब्बारा तेजी से नीचे आने लगा ये खतरनाक हो सकता है पाइलट ने गुब्बारे को जैसे तैसे फिर से संभाला और हम बाल-बाल बच गए रेगस्तान में सवेरा होते ही तापमान बढ़ने लगता है और ऐसे में गुब्बारे को उड़ाने में मुश्किले आती है कैप्टन ने गुब्बारे को उतारने का फैसला किया देखते ही देखते हमारी टोकरी बड़े जटके के साथ जमीन से जाट अक्राई किसी तरह हमने अपने आपको और कैमरों को संभाला कैप्टन गुब्बारे को नीचे गिराने में चोटकाए पहले तो टैश्डाउन वहां किया, पहले वहां टैश्डाउन किया, यहां थोटे से ड्रेक किया, अच्छा एप्टेश्ट की वज़े से, इसके लिए एक बात है कि बैक्बोन दो हो निचे लिए हम अच्छे समय नीचे उतर आए दिम के चड़ते ही यहां तेज रेत भरी हवाईं चलने लगी थी गुबारे से गोडावन को ना देख पाने से हम कुछ निराश्टु थे पर हमारे होसले बरकरार थे उसी की तलाश में हम निकल पड़े सुधाश्री के घास के मैदानों में और साथ में हैं अनुभवी फॉरेस्ट गार्ड बोधराम इसमें गुडावन का टाइम है भी जोडा बनाने का और कोई खासतर रग्या आवाज करता है रात में आखरकार हमने ढूंड ही लिया एक गोडावन शायद नर है गर्व से गर्दन ऊपर किये हुए वो हमसे दूर ही जा रहा है शायद हमसे डर रहा है गोडावन खाने में मौका परस्त होता है गेहूं चना बेर आदी से लेकर ये सांप बिच्छू गिर्गिट और कीट पतंगों को भी चट कर जाता है आज की अच्छी शुरुआत ने हमें यकीन दिलाया कि आने वाले दिनों में गोडावन की अच्छी तस्वीरें ले सकेंगे मौनसून आस्मान पर दस्तक दे रहा है रेगिस्तान में बारिश बहुत कम होती है लेकिन हलकी सी बारिश भी यहां की प्रक्रती में रंग भर देती है ये गोडावन के प्रणय का समय है गोडावन के प्रजनन को बढ़ावा देने के लिए वन विभाग ने सुधाश्री में मवेशियों से बचाने के लिए घास के काफी बड़े क्षेत्र की गेराबंदी कर रखी है यहां बारिशों में अच्छी घास उगाई है यह देखिए यह जो यह जो डीन पी के इंक्लोजर्स हैं यह बड़े-बड़े अच्छे हैं यह एक तरह से नर्सरी से मलना चाहिए बस्टर्ट के ब्रीधिंग के लिए यह सबसे अच्छा एरिया माना जाता है और यहां पर कोई 20 साल पहले कोई अभी अभी तक दस-पंदरा बस्टर्ट देख लिए होते हैं अभी हम लोग देखे हैं यह दो फीमेल है आगे वाली मधर है और हुए इस ही साल का बच्चा और यह वह हमें बहुत दिन ताक मोली में मदर के साथ रहता है और बिलको बराबर बराबर चलेगा नोस साथ सा hat लुए चलते है डियसा बच्चा डिपेंडंट है मधर के यह देकी बिल्कोल बढाब से साथ साथ्छय नर्गोडावन मादा को लुभाने के लिए बहुत आकर्शक प्रदर्शन करता है क्या हम इसका फिल्मांकन कर सकेंगे? इसके लिए राजेश ने वाटर होल के नस्दीक एक पुरानी हाइड में दिन भर बैठने का फैसला किया उन्हें ये भी देखना होगा कि हाइड के भीतर कोई जहरीला सांप या बिच्छू ना छिपा हो इतनी छोटी सी जगह में पूरा दिन गुजारना काफी कठिन होगा तीन घंटे के इंतजार के बाद प्यास बुजाने के लिए सबसे पहले आया चिंकारा फिर भटती तर यहां पानी अन्मोल है भीशन गर्मी में पानी के अभाव को दूर करने के लिए वन विभाग ने पानी की अनेक होदियां बनाई है अब बारी है नेवले की आखिर एक नर गोडावन भी बड़ी शान से अपनी प्यास बुजाने पहुचा उंची लंबी गर्दन और लंबे कद के कारण यह बैठ कर ही पानी पीते हैं तब ही राजेश को दूर एक नर गोडावन अपने इलाके के उंचे टीले पर शानदार प्रदर्शन करता दिखाई दिया इसमें जो मेटिंग चॉइस है वो फीमेल की है तो फीमेल है वो डिफरेंट एरिया में पांच छे दस दस फीमेल गूमती रहती हैं और उनको अट्रैक करने के लिए इनकी एक यहां पर गुलार पाउच होता है सफैसा वो लटकने लगता है और वो टेल को वो कॉक करते हैं और उसके बाद नहीं खड़े हो जाते हैं बहुत ही और दूर से ऐसा लगता है जासा आदमी खड़ा हुआ हुआ और फिर वो आवा को आवाज निकालते हैं और वो आवाज एस बहुत लाउड नहीं है वो बट इस फार करें है अल्मोस एक एक क्लो मीटर तक अवाज अ सुनाई देती है और वो आवाज ऐसी होती है और बहुत दोर तक जाती है और ये आवाज जो है न ये फीमेल को एक तो डिस्प्ले और ये आवाज वो अट्रैक करती है शाम की सुनहरी रोश्नी में किसी राजकुमर जैसे चमकते इस नर्ग गुडावन की प्रेम पुकार सुन लिगई है दो मादाएं उसकी तरफ खिची चली आई है अब वो बड़ी शान से उनके पीछे चल पड़ा है राजेश के लिए आज का दिन बड़ा शानदार रहा मरुस्थल में बारिश की सौगात बहुत कम दिनों के लिए आती है गिलहरी जैसे दिखने वाले इन गैबरिल चूहूं के लिए तो जैसे दावत का मौसम आ गया है ठंड के मौसम में चार महीने तक जमीन के अंदर हाइबनेशन में रहने वाले स्पाइनी टेल लिजड याने सांडा कभी पानी नहीं पीते हरी पत्तियों के खाने से ही इनकी पानी की जरूरत पूरी हो जाती है आस्मान में मंडराते बाज की नजर सांडे पर पढ़ चुकी है लेकिन अपने चौकन्नेपन के कारण इस बार वो पच गया इस दो मुहे सांप यानि सांड बोवा ने एक सांडा को कुंडली में धर दबोचा इस छोटे से जीव को दम घोंट कर मारने और पूरी तरह निगलने की फिल्म बनाने के लिए हमें एक घंटे से ज़ादा इंतजार करना पड़ा पालतू जानवर भी यहां के पर्यावरण और भोजन क्रम का एहम हिस्सा है लेकिन उनकी तादाद बे हिसाब बढ़ने के कारण प्राक्रतिक भोजन क्रम का संतुलन बिकड़ रहा है जानवरों का गोबर यहां के गौब्रैलों याने डंग बीटल को भरपूर खाना उपलब्ध कराता है गौब्रैलों के लिए ये एक बेश कीमती चीज है इसे बचाने के लिए लुटेरों से जूजना भी पड़ता है वे गोबर का एक गोला बना लेते हैं और फिर नर और मादा मिलकर उसे सुरक्ष जगह पर ले जाते हैं गौब्रैलों की फौज इस रेगिस्तान में सफाई कर्मचारियों जैसी है जो पर्यावरण को साफ रखती है और जमीन की उर्वरता को बढ़ाती है गोबर के गोले को गौब्रैले नर्म जमीन में दबा देते हैं जो एक तरफ तो कमी वाले दिनों में भोजन के काम आता है दूसरी तरफ जमीन के अंदर जन्म लेने वाले उनके बच्चों का आश्रे बनता है गोडावन तो बहुत ही इंडेंजर इसलिए हो गया है कि एक तो घास के मैदान खतम हो गया है और कोई ध्यान नहीं है उसकी पोचिंग बहुत होती है और होती थी जहां-जहां गाड़ी चली गई वहां बस्टड खतम हो गया उन्ट पर सवार होकर हम निकल पड़े उन्ची घास वाले मैदानों में गोडावन के अंडे की तलाश में गोडावन एक बार में सिर्फ एक अंडा देते हैं वो वहां पड़ा है गोडावन का अंडा बिल्कुल खुली जगह पर जैसे कोई पत्थर पड़ा हो अंडे को शिकारियों से बचाने में उसका रंग बड़ा कारगर साबित होता है पैंटालीस दिन में अंडे से चूजा निकलता है रेगिस्तान की ये चतुर लोमडी हमेशा ऐसे ही मौकों की फिराक में रहती है अंडों को जादा खत्रा सफेद गिद्धों से है जो अपनी पैनी निगाहों से अंडे को ढूम सकते हैं गुडावन के अंडे का एक और खतरनाक दुश्मन है गोह ये तो अंडे के काफी करीब पहुँच गई है मादा गुडावन गोह का ध्यान हटाने की पूरी कोशिश कर रही है अरे गोह अपनी प्यास बुझाने के लिए पानी की तरफ निकल गई गुडावन के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है उसका अंडा बच गया लेकिन उसका भविश अब भी खत्रे में है यह हम जानते हैं कि हर साल इसकी संक्या कम होती चली जा रही है और कुछ संक्षड़ी जैसे करेरा बस्ट़ट संक्षड़ी मत्यपरदेश में وहा सरलुप्त हो गया गाती गाओं में दो- recipro मत्यपरदेश में सोरसन बस्ट़ट संक्षडी बनायी तक भास अंक्री बस्ट़ट के लिए हर जहाएं से खतम हो गया यह तो राजिस्थान के इस बीहड एलाके में Bombay Natural History Society के डारेक्टर डॉक्टर असद रह्मानी और उनकी टीम पिछले 20 साल से गोडावन को बचाने की मोहिम में जुटी है नवस्ते, कैसे हैं? गाउं गाउं में घूमकर वे स्थानी ये लोगों को गोडावन के महत्यों के बारे में बताते हैं गोडावन को बचाने की उनकी मोहिम सिर्फ पक्षी की एक प्रजाती को बचाने की नहीं है गोडावन हमारे पर्यावरण संतुलन की एक कड़ी है गोडावन तभी बचेंगे जब घास के मैदान बचेंगे घास के मैदानों में ही दूसरे जीवों का आसरा भी है और हमारा जीवन भी उस पर आश्रित है। कोड़ावन का बहुत सब्सक्राइब करते है। कोई 20 साल से हम लोग आर्मेंट से कह रहा है कि जैसे हम लोग का प्रोजेक्ट टाइगर है प्रोजेक्ट अलिफेंट है इसी तरह से प्रोजेक्ट बस्टर्ड हो चाहिए। अजितर एक्शन होना चाहिए यह निए जिए कि अपर सैंक्ष्री बना दी और चोड़ दिया। तो प्रोजेक्ट बस्टर्ड हम रोग इस नहीं कह रहा है कि सिर्फ बस्टर्ड बचाएंगे। सारे ग्रास्रों इको सिस्टम बचेगा। और बस्टरट को भी फाइदा होगा गामवालों को भी फाइदा होगा यह तो बहुत कम है यह तो हो सकता है 300 से 500 के पूरे दुनिया में हो गास के मैदान में किसी शहनशाह की तरह विचरते इस गोडावन का भविश अब हमारे हाथ में है और इसे बचाने का समय निकलता जा रहा है ये मानव जाति पर एक कलंक होगा अगर हम इस शानदार पक्षी को लुप्त होने से न बचा सके तैयार रहे अगले हफ़ते बेदी बंदुहों के साथ एक और दिल्चस्प सफर के लिए कि अगले है